दुनिया के सबसे अमीर शक्स एलन मस्क एक बार फिर से सूर्खियों में है दरसल मस्क की अपनी नई गर्फरिंड नताशा बैसिट के साथ तस्वीरे सामने आई है 50 साल के मस्क और 27 साल की नताशा को हाली में एक लगजरी होटेल में लंच करते हुए देखा गया आपको बता दे की अक्टरिस नताशा बैसिट मस्क की अब तक की सबसे कम अमर की गर्फरिंड है सोशल मीडिया पर लोग नताशा बैसिट के बारे में जानने के लिए एकसाइटिड रहते हैं लोग सबसे अमीर शक्स की गर्फरिंड के बारे में जानना चाहते हैं बता दे कि आस्ट्रेलिया की रहने वाली नताशा बच्पन से ही एक्टिंग की शौकिन थी 14 साथ की उम्र में उन्होंने रोम्यो एंड जूलियत नाटक में जूलियत की भूमी का भी निभा कर खुब सुर्खियां बटोरी थी आपको बता दे की नताशा बैसेट एक आस्ट्रेलिया मोल की अमेरिकी एक्ट्रिस है एक्टिंग के साथ नताशा एक स्क्रीन राइटर और डारेक्टर भी है 2017 में म्यूजिक आइकन के लाइफ टाइम बायपिक में बृट्नी स्पियर्स की भूमी का निभाने के बाद वो एक जाना पहचाना नाम बन गई बाद में एक्टिंग सीखने के लिए नताशा उनने साल के ओबर में आस्टेलिया से नियो यॉक चली आई इसके बाद साल 2014 में नताशा बैसिट ने एक शॉर्ट फिल्म काइट को डिरेक्ट किया उनकी ये फिल्म रोडे आसलेर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में भी दिखाई गई थी फिल्हाल नताशा अमेरिका में रह रही है उन्होंने कई फिल्मों को डिरेक्ट किया है अभी वो अलन मस्क के साथ नजर आने के कारण एक बाफिर से चर्चाओं में है रिपोर्ट के मताबिक नताशा बिजनसमेन अलन मस्क की नई गल्फिंट है वो एक दूसरे को डेट कर रहे हैं बताया जा रहा है कि ये कपल फरवरी 2022 से एक दूसरे को डेट कर रहे है इससे पहले नताशा और मस्क को एक प्राइविट जेट में लास एंजलेस में उतरते देखा गया था गौर्ड लब है कि मस्क अकसर अपने रिलेशन्शिप को लेकर सूर्खियों में रहे हैं वो साथ बच्चों के पिता हैं और उनका तीन बार तलाग हो चुका है अभी वो एक्ट्रेस नताशा को रेट कर रहे हैं और इस समय ये दोनों ही सूर्खियों में चाय हुए हैं इस खबर में फिलहा लिता ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ